दिवाली स्पेशल बहुत ही सुंदर और स्वादिष्ट मिठाई की रेसिपी मैं शेयर कर रही हूँ। इस मिठाई के आगे सारी मिठाई फेल है। बहुत ही मज़े की ये मिठाई बनके तैयार होती है और सबसे अच्छी बात है, इस मिठाई को आप इंस्टेंट बना के तैयार कर सकते हैं। 10 मिनट के अंदर में ये मिठाई बन के तैयार हो जाएगी और आप इसका टेक्सचर देखिए कितना बढ़िया है। ऐसी मिठाई अगर आप मार्केट से लेने जाएंगे तो कम से कम 1500 से 1800 रुपये किलो तो ज़रूर मिलेगी। अभी फेस्टिवल चल रहा है, मिठाई का दाम बहुत ज़्यादा बढ़ा रहता है और ज़रूरी नहीं है कि एकदम प्योर आपको मिठाई मिलेगा। बहुत ही मिलावटी मिठाई इस टाइम मिलते रहता है और आप इसे घर में अपने पसंद से बहुत ही बढ़िया बना के तैयार कर सकते हैं। तो चलिए मिठाई बनाना शुरू करते हैं। तो ये देखिए, एक कढ़ाई में हम आधा छोटी कटोरी दूध डाल दिए हैं और इसमें हम एक चौथाई कप के जितना, मतलब उसी कटोरी से मैं नाप के ली हूँ, एक चौथाई कटोरी ये पीसी हुई चीनी है। चीनी पीसने टाइम में ही मैं इलायची का दाना डाल के पीस लेती हूँ तो मिठाई बनाने में आसानी हो जाती है। अलग से इलायची का दाना को पीस के या फिर क्रश करके नहीं डालना पड़ता है। तो अब मैं इसमें एक छोटी कटोरी milk powder डाल दी और ये तीनों चीज़ को हम अच्छे से मिला लेंगे। एक छोटी कटोरी milk powder या फिर एक कप milk powder लीजिएगा तो उसमें आधा कप आप दूध डालिएगा और एक चौथाई कप पिसी हुई चीनी डालिएगा। परफेक्ट मीठा बनके तैयार होगा। आप थोड़ा सा कम या ज़्यादा कर सकते हैं मीठा, पर बस इतना डालने से बहुत ही अच्छा मिठाई बनता है। पहले हम ये सारे चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे, उसके बाद हम गैस पे इसे चढ़ाएंगे और गैस का फ्लेम कम करके ही रखेंगे और इसे लगातार चलाते हुए हमें पकाना है। बस पाँच से छः मिनट का टाइम लगेगा और milk powder बहुत जल्दी से गाढ़ा होने लगता है। ऐसे भी हमने इसमें दूध ज़्यादा नहीं डाला है, आधा कप ही डाला है, तो ये बहुत जल्दी से गाढ़ा हो जाएगा। तो बस लगातार चलाते हुए इसे हमें पाँच से छः मिनट के लिए पकाना है या फिर तब तक आप पकाइए जब तक कि ये जो milk powder है ना बढ़िया से एकदम डो जैसा ना हो जाए। तो ये पक रहा है, इससे पहले हम क्या करेंगे, थोड़ा सा इसमें फूड कलर डालेंगे। अगर आपको फूड कलर पसंद ना हो तो थोड़ा सा हल्दी का पाउडर भी डाल सकते हैं या फिर वो भी नहीं डालना चाहते तो केसर के धागे भी डाल सकते हैं। केसर के धागे डालेंगे तो कलर भी आ जाएगा और बढ़िया से इसमें केसर का टेस्ट भी आएगा। तो अगर आपको पसंद हो तो केसर के धागे डाल लीजिए, नहीं तो थोड़ा सा हल्दी का पाउडर डाल लीजिए। मैं तो इसमें कलर के लिए डाली हूँ तो फूड कलर डाली हूँ, येलो फूड कलर। तो आप कलर के लिए डालना चाहते हैं तो थोड़ा सा हल्दी पाउडर या फिर येलो फूड कलर डाल लीजिएगा। बस इसे लगातार चलाते हुए थोड़ी देर के लिए और हम पका लेते हैं जब तक कि ये डो जैसा नहीं हो जाता। हम इंस्टेंट मावा बना के तैयार कर रहे हैं। अगर आपके पास मावा हो तो आपको इस प्रोसेस को करने की ज़रूरत नहीं है, मावा को ग्रेट कर लीजिएगा और उसमें पिसी हुई चीनी डाल के इस मिठाई को बना सकते हैं। अभी मैं इसमें आधा चम्मच घी डाल रही हूँ क्योंकि आप सभी को पता है milk powder में फैट नहीं होता है, तो इसमें थोड़ा सा घी डालना ज़रूरी है, तभी ये हाथ से चिपकेगा नहीं और बहुत ही अच्छे से कढ़ाई को छोड़ देगा और एकदम मावे की कंसिस्टेंसी इसका हो जाएगा। तो देखिए घी डाल के थोड़ी देर के लिए, दो मिनट के लिए और इसे हम पका लेंगे। बहुत जल्दी से ये, ये देखिए कढ़ाई छोड़ दिया है और अच्छे से भून भी गया है। तो थोड़ा सा घी डालना milk powder में ज़रूरी होता है, तभी मावे जैसा वो बन के तैयार होता है। तो ये देखिए एकदम बढ़िया से डो जैसा हो गया है और कढ़ाई भी छोड़ दिया है। तो जब तक मावा ठंडा हो रहा है तब तक हम ड्राई फ्रूट को काट लेते हैं। तो ड्राई फ्रूट में मैं बादाम, काजू और थोड़े से डेट्स रखी हूँ। डेट्स थोड़ा ज़्यादा ही लीजिएगा क्योंकि इसमें जो मॉइस्चर होता है ना और मिठास होता है उसकी वजह से काजू बादाम को हमें वाइंड करने में आसानी होगी, मतलब मुट्ठी बनाने में आसानी होगी। तो काजू बादाम और डेट्स मैं ले रही हूँ, आप अपने पसंद से और भी ड्राई फ्रूट इसमें डाल सकते हैं, जैसे किशमिश भी डाल सकते हैं, डेसिकेटेड कोकोनट भी डाल सकते हैं। तो जो आपको पसंद हो ड्राई फ्रूट इसमें डाल सकते हैं। तो मैं ड्राई फ्रूट को काट लेती हूँ। अगर आपको काटना मुश्किल का काम लगता है तो चॉपर में डाल के चॉप भी कर सकते हैं या फिर मिक्सी के जार में डाल के एक बार मिक्सी को चला भी सकते हैं। तो ये देखिए सारे ड्राई फ्रूट को मैं काट ली और अब मैं इसे अच्छे से मिला लेती हूँ। इसमें आपको मिठास अलग से डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये जो डेट्स है ना मीठा ही होता है और इसमें जो थोड़ा सा मॉइस्चर होता है उसके कारण काजू बादाम भी अच्छे से मीठा हो जाएगा और आप इसका लड्डू का शेप देंगे ना तो आराम से बन जाएगा। तो देखिए अच्छे से मैं बढ़िया से मसल के मिला ली और अब आप देखिए बहुत ही अच्छे से इसमें बाइंडिंग आ गया है। तो अब हम इसका इस तरीके से लड्डू जैसा बना सकते हैं या फिर थोड़ा सा ओवल शेप में भी बना सकते हैं, जैसे आपको मिठाई का शेप देना हो उस तरीके से ये स्टफिंग का बॉल्स बना लीजिएगा। उसके बाद अब हमारा मावा भी ठंडा हो गया है तो अब हम मावा के भी टुकड़े कर लेते हैं। तो जितना बड़ा स्टफिंग है ना उससे थोड़ा बड़ा आप मावा का टुकड़ा करिएगा। तो देखिए मैं चार स्टफिंग का बॉल्स बना के रखी थी तो मुझे लग रहा था बहुत बड़ा बड़ा ये मावा का टुकड़ा बन रहा है तो मैं पाँच कर ली और ये स्टफिंग वाला बॉल्स को भी थोड़ा सा छोटा करके मैं इसका भी पाँच बना ली। और अब हम इसमें ये जो स्टफिंग है ना इसको भर लेंगे। तो इस तरीके से आप बहुत ही आसानी से मिठाई बना सकते हैं। इसमें जो ये स्टफिंग है ना भरने में बिल्कुल भी परेशानी नहीं होती है। आप देख सकते हैं हाथ में बिल्कुल भी ये मावा जो है ना चिपक नहीं रहा है क्योंकि हमने इसमें थोड़ा सा घी जो डाला है ना बिल्कुल मार्केट से जो मावा लाते हैं ना वैसा ही ये मावा बनके तैयार हुआ है। और milk powder से इंस्टेंट मावा बनके तैयार हो जाता है, थोड़ा सा घी डालना ज़रूरी होता है। और ये देखिए बिल्कुल भी हाथ से चिपक नहीं रहा है, बहुत ही अच्छे से इसमें हम ये स्टफिंग कर लिए हैं।
तो आप अपने हिसाब से इसका शेप रख सकते हैं। मैं थोड़ा सा लंबाई शेप दे रही हूँ ओवल शेप में, और आप चाहे तो गोल भी बना सकते हैं या फिर एक साथ आप मावा को पूरा इकट्ठा ही बेल लीजिए, थोड़ा सा पतला फैला लीजिए, उसके बीच में सारा स्टफिंग डाल के और फिर रोल कर लीजिए। तो आपको जैसे सुविधा लगे वैसे आप इसमें स्टफिंग कर सकते हैं। तो मैं छोटा-छोटा इस तरीके से ओवल शेप में बना रही हूँ और बहुत छोटा भी नहीं है, बहुत बड़ा भी नहीं है। बहुत ही आराम से इसमें स्टफिंग हो जाता है। एक दो बार हाथ पे आप डाल के इस तरीके से घुमाइएगा तो बहुत ही अच्छे से ऊपर से चिकना भी हो जाता है। तो इस तरीके से ऊपर से बढ़िया से स्मूथ कर लेंगे और इसी तरीके से सारे मिठाई में हम ये जो ड्राई फ्रूट का स्टफिंग है ना, इसको करके रख लेंगे। आप देख सकते हैं कितना सुंदर ये देखने में अभी से ही लग रहा है। तो ये देखिए सारा रोल मैं बना के रख ली और अब मैं इसके ऊपर थोड़ा सा सिल्वर वर्क लगा के देखती हूँ कैसा लगता है। अगर आपके पास सिल्वर वर्क है तो लगा लीजिएगा, नहीं तो ऐसे ही आप इस मिठाई को रख सकते हैं। और इसमें मैं थोड़ा सा फूड कलर डाल के पीला कलर में ये मिठाई बनाई हूँ। आप चाहे तो वाइट भी रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो जैसे आपको पसंद हो या फिर जैसा आप रखना चाहते हैं इस मिठाई का शेप, कलर, तो वैसा आप रख सकते हैं। तो आज मैं कोई गलती नहीं की, इसमें सिल्वर वर्क लगाने से पहले मैं विंडो बंद कर दी किचन का। जब भी मैं मिठाई के ऊपर सिल्वर वर्क लगाती हूँ, हवा के कारण इधर-उधर सिल्वर वर्क हो जाता है और पूरा बिखर जाता है, इसलिए आज मैं पहले ही बंद कर दी थी। और ये देखिए दो ही रोल के ऊपर मैं सिल्वर वर्क लगाई हूँ, बाकी का तीन ऐसे ही रहने दी। ऐसे भी देखने में ज़्यादा अच्छा ही लगता है। सिल्वर वर्क लगाने से क्या होता है, थोड़ा सा दिवाली वाला जो मिठाई का लुक होता है ना, वो आ जाता है। टेस्ट में कोई फ़र्क तो पड़ता ही नहीं है, तो इसलिए मैं तीन ऐसे ही रहने दी और दो के ऊपर सिल्वर वर्क लगा ली। और ये देखिए मैं बीच से इसे कट कर ली और इसी सिल्वर वर्क का जो पेपर था ना, मतलब बटर पेपर, उसी से मैं इसको अच्छे से सेट कर ली। क्योंकि ड्राई फ्रूट का स्टफिंग है तो काटने टाइम में थोड़ा बहुत इस तरीके से बाहर की साइड निकल जाता है, तो आप पेपर से या फिर हाथ से इसे अच्छे से सेट कर लीजिए। ये देखिए कितना बढ़िया से कट रहा है, कितना बढ़िया ये देखने में लग रहा है। बहुत ही ज़बरदस्त ये मिठाई बन के तैयार होता है। इंस्टेंट आप इस मिठाई को बना सकते हैं। और अब आप देखिए, देखने में लग रहा है ना बिल्कुल मार्केट वाली मिठाई, बहुत ही अच्छा देखने में लग रहा है और यकीन मानिए स्वाद तो इसका बहुत ही बढ़िया होता है। आप लोग एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। वीडियो कैसा लगा कमेंट भी करिएगा। वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। आपको मैं पास से दिखा रही हूँ, ये देखिए इसका टेक्सचर कितना सुंदर है और तोड़ के भी मैं दिखा रही हूँ, ये देखिए कितना सॉफ्ट, एकदम माउथ मेल्टिंग ये मिठाई बन के तैयार हुआ है। तो दिवाली स्पेशल इस मिठाई को आप लोग ट्राई करके देखिएगा। ड्राई फ्रूट और थोड़े से milk powder से हमने इस मिठाई को बनाया है और बहुत ही ज़बरदस्त सी मिठाई बन के तैयार हुई है। और ये देखिए ऐसे थोड़ा सा मुझे खाली खाली सा ऊपर से दिख रहा था तो मैं कटा हुआ पिस्ता से भी थोड़ा सा इसे सजा दी। अब आप देखिए इसका लुक बिल्कुल चेंज हो गया है और कितना सुंदर ये देखने में लग रहा है। तो ट्राई करके देखिएगा आप लोग भी।